सबसे पहले दोस्तों आपको की को बंद करना है और सेलेक्ट बटन को लॉन्ग प्रेस करना से इसके ब्राइटनेस को डिस्प्ले के कम या ज़्यादा कर सकते हैं। नॉन स्टॉप फ्लैश कर रहा है, आप इसे भी एडजस्ट कर सकते हैं। नाइन थाउजेंड से लेके थर्टीन थाउजेंड के बीच में अपने हिसाब से आरपीएम सेट कर पाएंगे यहाँ से। जैसा कि आप देख रहे हैं मैं इसे बढ़ा रहा हूँ, सिंगल में लाता हूँ, देखिए इसका ब्राइटनेस कम होगा। आपने देखा। नमस्कार दोस्तों, आज के वीडियो में एक बार फिर से आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है और आप सभी देख रहे हैं आज हमारे सामने खड़ा है 2024 मॉडल Yamaha MT-15 का आइस ब्लू वर्मिलियन कलर। और आज के वीडियो में आप खास जानने वाले हो कि अगर आप इस बाइक को लेना चाह रहे हैं तो क्या ये आपके और आपके फैमिली के लिए बेहतर रहेगा कि नहीं, साथ ही आपका कितना हाइट होना चाहिए इस बाइक को राइड करने के लिए, बाइक में कितना टॉप स्पीड मिलेगा, कितना माइलेज मिलेगा, साथ ही इस बाइक में आपको क्या Features मिल जाते हैं। और आप अगर इस 2024 में इस बाइक को फाइनेंस में लेने का मन बना रहे हैं तो मिनिमम कितना Down Payment करके आप इस बाइक को फाइनेंस में ले सकते हैं, हर महीने EMI कितना पे करना होगा, इन सभी चीज़ों के बारे में आपको जानकारी मिलने वाली है। और आज के वीडियो के लिए मैं आया हूँ BHALOTIA MOTORS में, शोरूम का एड्रेस और कॉन्टैक्ट नंबर आपके स्क्रीन पर नजर आ रहा है। तो सबसे पहले दोस्तों बात करते हैं इस बाइक के On Road Price की। तो हमारे Jamshedpur में MT-15 version 2 इस आइस ब्लू वर्मिलियन कलर का On Road Price है two lakh eleven thousand rupees. Bike के दोस्तों हैंडल बार पे ध्यान देंगे तो आप देख रहे हैं यहाँ पर आपको ब्लैक कलर में सिंगल ट्यूब हैंडल बार नजर आएगा। कंसोल पे देखेंगे तो आप देख रहे हैं यहाँ पर आपको फुल डिजिटल कंसोल के साथ ब्लूटूथ कनेक्टिविटी मिलता है, जिसमें call alert, miss call alert, SMS alert और फोन का जो बैटरी लेवल है आप देख पाते हैं यहाँ पर आपको नजर आ रहा है। एक बार मैं फिर से की को बंद करके ऑन करता हूँ, आप देखिए आप यहाँ पर देख पाएंगे, आपने देखा। इसी के साथ यहाँ पर आप गियर इंडिकेटर देख पाएंगे, यहाँ आरपीएम देख पाएंगे, फ्यूल गेज देख पाएंगे बड़े फॉन्ट में, किलोमीटर पर आवर, ऑडोमीटर और सेलेक्ट बटन को प्रेस करके आप यहाँ पर इसका trip one, trip two, trip F, time, litre पर hundred kilometre, average litre पर हंड्रेड किलोमीटर और एवरेज किलोमीटर पर आवर देख पाते हैं। ट्रैक्शन कंट्रोल आप देख रहे हैं अभी ऑन है, आप यहाँ से चाहो तो ट्रैक्शन कंट्रोल को ऑफ कर सकते हैं इस बाइक में। आप देखिए अभी ये ऑफ हो गया है और यहाँ पर ट्रैक्शन कंट्रोल का आइकन जल चुका है। आप यहीं से लॉन्ग प्रेस करके इसे ऑन भी कर सकते हैं, जैसा कि अभी मैंने किया। तो इन सभी चीज़ों के बारे में आपको पता चल गया। और साथ ही बताना चाहूँगा आप इसमें डिस्प्ले के ब्राइटनेस को कम कर सकते हैं, आरपीएम जो इसका है उसे भी सेट कर सकते हैं और आरपीएम का जो ये वाला इंडिकेटर है इसके ब्राइटनेस को भी कम या ज़्यादा कर सकते हैं। चलिए मैं आपको इसके बारे में भी जानकारी देता हूँ। सबसे पहले दोस्तों आपको की को बंद करना है और सेलेक्ट बटन को लॉन्ग प्रेस करके की को फिर से आपको ऑन कर देना है। और कुछ सेकंड आप रुकेंगे तो आप देखेंगे लेफ्ट साइड में नीचे की तरफ में आपको यहाँ पर कुछ डॉट्स नजर आ रहे हैं, एक दो तीन चार पाँच छः। ये है ब्राइटनेस का डॉट। आप यहाँ से इसके ब्राइटनेस को डिस्प्ले के कम या ज़्यादा कर सकते हैं, जैसे कि अभी मैंने मान लीजिए इसे फुल कर दिया है। इसके बाद सेलेक्ट बटन को प्रेस करके आप देख रहे हैं आरपीएम का जो लिमिटर का जो लाइट है आप देख रहे हैं नॉन स्टॉप फ्लैश कर रहा है, आप इसे भी एडजस्ट कर सकते हैं। सिंगल प्रेस करूंगा तो आप देख रहे हैं ये स्लो हो जाएगा, आप देख रहे हैं स्लो हो चुका है। और एक प्रेस करूंगा तो ये स्टिल हो गया। चलिए मैं इसे फ्लैश में ही सेट कर देता हूँ, जैसा कि आप देख रहे हैं। इसके बाद आप बाइक का जो आरपीएम है आप देख रहे हैं नाइन थाउजेंड पे, आप इसे नाइन थाउजेंड से लेके थर्टीन थाउजेंड के बीच में अपने हिसाब से आरपीएम सेट कर पाएंगे यहाँ से, जैसा कि आप देख रहे हैं मैं इसे बढ़ा रहा हूँ। इस तरह से आप इसमें आरपीएम सेट कर सकते हैं। इसके बाद आप ये जो स्पीड लिमिटर का जो एलईडी अंदर में लाइट लगा है, इसके ब्राइटनेस को भी कम या ज़्यादा कर सकते हैं। आप देख रहे हैं सिंगल डॉट में मैं इसके ब्राइटनेस को बढ़ाता हूँ, आप देखिए इसका ब्राइटनेस बढ़ रहा है, आपको नजर आ रहा है। अब ये फुल में देखिए, मैं इसे सिंगल में लाता हूँ, देखिए इसका ब्राइटनेस कम होगा। आपने देखा, इस तरह से आप इन सभी चीज़ों को एडजस्ट कर पाएंगे और सिंगल प्रेस करके फिर से आप मेन डिस्प्ले में आ जाएंगे। तो ये सभी चीज़ों के बारे में जानकारी कैसा लगा कमेंट सेक्शन में दोस्तों कमेंट करके जरूर बताइएगा। और राइट साइड के हैंडल बार पे ध्यान देंगे तो आप देख रहे हैं यहाँ पर आपको हज़ार्ड स्विच मिल रहा है, integrated engine start and stop switch मिल जाता है। साथ ही लेफ्ट साइड के हैंडल बार में integrated high beam low beam pass switch के साथ हॉर्न और टर्न सिग्नल इंडिकेटर स्विच मिलता है। और मैंने वीडियो में आप सबसे कहा था कि क्या आप इस बाइक को लेने के बाद अपने फैमिली के साथ यूज़ कर सकते हैं कि नहीं, खास करके अगर आपके घर में कोई फीमेल पर्सन है, आपकी मदर, और वो साड़ी वगैरह अगर पहनती हैं तो उन्हें दोस्तों इस बाइक में बैठा के कहीं भी ले जाना हो लाना हो, वहां पर आपको इस बाइक में थोड़ी सी परेशानी महसूस होगी। जैसा कि आप देख रहे हैं बाइक में आपको काफी स्पोर्टी सा स्टेप अप सीट मिल जाता है। राइडर वाले सीट में आप देख रहे हैं फॉर्म मतलब ठीक ठाक सा है, बहुत ज़्यादा फॉर्म नहीं दिया गया है। और पिलियन वाला सीट साइज में काफ़ी चौड़ाई में कम है और इसमें भी जो फॉर्म है बहुत ही कम है। और आप जानते हैं कि घर के किसी भी फीमेल पर्सन को बैठाने के लिए बाइक में या फिर स्कूटर में बैकरेस्ट रहने से उन्हें बैठने में काफ़ी आसानी होती है। और दूसरी चीज़, इस बाइक में आपको साड़ी गार्ड जरूर कंपनी फिटेड लगा हुआ मिलता है, मगर इसमें आपको दोस्तों जो लेडीज फुटरेस्ट होता है वो लगा हुआ नहीं मिलता है। अगर आफ्टर मार्केट आपको मिल जाता है, आप लगवा लेते हैं, तब हो सकता है बहुत ही इमरजेंसी होने पे आप उन्हें बैठा पाएंगे, अदरवाइज साड़ी में उन्हें बैठाना इसमें थोड़ी सी प्रॉब्लम महसूस होगी। अगर वो सूट वगैरह पहनते हैं तब हो सकता है क्रॉस करके, जैसे हम लड़के बैठते हैं उस तरह से आप जरूरत पड़ने पे कभी-कभी उन्हें बैठा पाएंगे। और अब बात करते हैं सीट हाइट की। आपको बताना चाहूंगा कि अगर आप दोस्तों MT-15 version 2 इस बाइक को लेते हैं तो इस बाइक का जो सीट हाइट है 810 mm है। मेरा हाइट है आप देखिए 5'10 और मैं इस बाइक के सीट में बहुत ही आसानी से बैठ पाता हूं, जैसा कि आप देख रहे हैं, और मेरे दोनों पैर जमीन पर, फ्लोर पर बहुत ही आसानी से लग भी पा रहे हैं। तो मेरा मानना है कि अगर आपका हाइट कम से कम 5 फीट या 5 फीट 6 इंच होगा तब आप इस बाइक को लेके बहुत ही आराम से राइड कर पाएंगे। और जब मैं सीट में बैठ चुका हूं तो सीटिंग पोस्चर भी देख लीजिए। आप देख रहे हैं बाइक में बैठने के बाद आपको इस बाइक में काफ़ी अच्छा सीटिंग पोस्चर मिल जाता है। तो आप इसे लोकल और थोड़ा बहुत लॉन्ग राइड पे या हाईवे में जाना चाहते हैं, टूर वगैरह करना चाहते हैं तो कर पाएंगे, मगर एक परेशानी महसूस होगी। जैसा कि मैंने आपको बताया था, मैं एक बार फिर से बाइक से उतर जाता हूं कि इस बाइक में जो फॉर्म है राइडर वाला ये बहुत ही कम है, तो लॉन्ग राइड पे जाते समय आपको इस बाइक का राइडर वाला सीट बहुत ही हार्ड महसूस होगा। और इस बाइक के टॉप स्पीड की बात करें तो सबसे पहले जानना होगा इस बाइक के इंजन के बारे में। और आप सभी को मालूम है कि बाइक में आपको 155 सीसी का 4 stroke 4 valve single cylinder liquid cooled engine मिलता है, जिसमें आपको मैक्सिमम पावर 18.4 पीएस का पावर और मैक्सिमम टॉर्क 14.1 एनएम का टॉर्क मिलता है। और बाइक में आपको 6 स्पीड मैनुअल ट्रांसमिशन मिलता है, जिसमें आपको असिस्ट स्लीपर क्लच भी मिल जाता है। और आपको इस बाइक में बहुत ही आराम से 125 से 130 किलोमीटर पर आवर का टॉप स्पीड मिलता है।
और माइलेज की बात करें तो आप अगर इस बाइक को आराम से सही से राइड करेंगे, कहने का मतलब है कि स्पीड 45 से लेकर 50, 55 या 60 तक भी आप अगर इस बाइक को सिटी में सिंगल राइड में आराम से राइड करेंगे तो इस बाइक में आपको 45 से लेकर 50 तक का माइलेज जरूर देखने को मिलेगा। और अब दोस्तों इस बाइक के मिलने वाले इसके सभी Features की बात कर लेते हैं। और सबसे पहले ध्यान देते हैं इस बाइक के रियर मिरर पर, तो आप देख रहे हैं ये आपको काफ़ी शार्प सा मैट ब्लैक फिनिश में मिल जाता है। हेडलैम्प की तरफ आएंगे तो आप देख रहे हैं इसका हेडलैम्प किसी रोबोट के शेप में आपको नजर आएगा। और आप देख रहे हैं इसके हेडलैम्प में आपको प्रोजेक्टर एलईडी हेडलैम्प मिल जाता है। और आपके पास पहले से बाइक है और आपका हेडलैम्प का फोकस दोस्तों सही नहीं मिल रहा है तो आपको बताना चाहूँगा आप यहाँ से इसे लूज करके दोस्तों अपने हिसाब से इसके प्रोजेक्टर एलईडी हेडलैम्प को एडजस्ट कर सकते हैं। और आप देख रहे हैं इसमें आई शेप में दिखने वाला एलईडी पोजीशन लाइट मिलता है। चलिए मैं की ऑन करता हूँ, आप देखिए ऑन होने के बाद आपको ये कुछ इस तरह का नजर आएगा। साथ ही आप देख रहे हैं इसके हेड में कोई भी मीटर वाइजर वगैरह नहीं लगा है। इसका जो टर्न सिग्नल इंडिकेटर है आपको काफ़ी स्लीक सा मिलता है, इसमें एलईडी है और आप देख रहे हैं दोस्तों बिल्कुल भी फ्लेक्सिबल नहीं है। फ्रंट सस्पेंशन में आप देख रहे हैं गोल्डन कलर का काफ़ी प्रीमियम सा यूएसडी फॉर्क मिलता है और फॉर्क के ऊपर आप देख रहे हैं काफ़ी स्पोर्टी सा आपको मैट फिनिश में इस बाइक का मडगार्ड नजर आएगा। साथ ही व्हील पे ध्यान देंगे, आप देख रहे हैं यहाँ पर आपको ऑरेंज कलर का 17 इंच का काफ़ी स्पोर्टी सा अलॉय व्हील मिलता है। और आप देख रहे हैं इसके फ्रंट में आपको का ट्यूबलेस टायर मिलता है और इसके फ्रंट में 282 mm का डिस्क ब्रेक मिल जाता है। और आप सभी जानते हैं कि बाइक में आपको डुअल चैनल एबीएस मिलता है। रियर सस्पेंशन में ध्यान देंगे तो आप देख रहे हैं यहाँ पर आपको येलो कलर के स्प्रिंग के साथ मोनोशॉक ऑब्जर्वर मिलता है, जिसे आप अपने हिसाब से एडजस्ट कर सकते हैं। और रियर में फिर से आपको 17 इंच के अलॉय व्हील में आप देखिए यहाँ पर आपको 140 बाई 70 सेक्शन का काफ़ी वाइड ट्यूबलेस टायर मिलता है। रियर टायर के पीछे की तरफ आप देख रहे हैं काफ़ी वाइड एक टायर हगर लगा हुआ मिलता है। और रियर ब्रेक में आपको यहाँ पर 220 mm का डिस्क ब्रेक मिलता है। इसका टेल लाइट पैनल पे ध्यान देंगे तो आप देख रहे हैं यहाँ पर आपको एक ग्राफिक लगा हुआ मिल रहा है जिसमें Yamaha लिखा गया है और कुछ इस तरह का दिखने वाला आपको इस बाइक में ग्राब बार मिल जाता है। टेल लैम्प पे देखेंगे तो आप देख रहे हैं यहाँ पर आपको काफ़ी स्लीक सा एलईडी टेल लैम्प मिल रहा है। इसका टेल लैम्प के नीचे वाला जो मडगार्ड है आप देख रहे हैं आपको कुछ इस तरह का नजर आएगा। और दिखाना चाहूँगा ये दोस्तों ऊपर से मेटल का है और यहाँ साइड में प्लास्टिक का थोड़ा सा कवर लगा है। और इसके टर्न सिग्नल इंडिकेटर में रियर में आप देख रहे हैं यहाँ पर फिर से आपको एलईडी मिल जाता है। यहाँ नीचे में मडगार्ड में नंबर प्लेट लगाने की जगह दी गई है, उसके ऊपर एक रिफ्लेक्टर, रिफ्लेक्टर के ऊपर एक एलईडी लाइट है। आप देख रहे हैं ये नंबर प्लेट के ऊपर लाइट फोकस करता है। और इसी मडगार्ड के साइड में आप देख रहे हैं दोनों साइड में आपको एक अलग से रिफ्लेक्टर लगा नजर आएगा। आप सभी इस बाइक का एग्जॉस्ट देख पा रहे हैं जो देखने में आपको कुछ इस तरह का मिलता है। और इसके ऊपर आप देख रहे हैं प्लास्टिक मटेरियल का एक मफलर कवर आपको लगा हुआ मिल जाता है। पिलर वाला फुटरेस्ट आप देख रहे हैं, ये कंप्लीट कास्ट आयरन मटेरियल का बना हुआ है और इसका जो क्वालिटी है दोस्तों काफ़ी अच्छा रखा गया है। साथ ही आप देखेंगे इसका जो ब्रेक पैडल है ये भी आपको कुछ इस तरह का नजर आएगा और राइडर वाला फुटरेस्ट आप देख रहे हैं कुछ इस तरह का है और ये कंप्लीट पार्ट आप जो देख रहे हैं ये भी कास्ट एल्यूमिनियम मटेरियल का बना है। और दूसरी तरफ दोस्तों आप देख रहे हैं यहाँ पर आपको साड़ी गार्ड कंपनी फिटेड लगा हुआ मिलता है। साथ ही आप देख रहे हैं प्लास्टिक मटेरियल का यहाँ पर आपको हाफ अपर चेन कवर मिल जाता है। इसका दोस्तों जो स्विंग आर्म है ये कंप्लीट दोस्तों आपको काफी लाइट वेट एल्यूमिनियम मटेरियल का बना हुआ मिलता है। साथ ही आप देख रहे हैं इसका जो गियर लीवर है आपको कुछ इस तरह का नजर आएगा और बाइक में आपको साइड स्टैंड के साथ side stand engine cut off switch मिलता है और यहाँ इस बाइक में आपको सेंटर स्टैंड नहीं मिलता है। इस बाइक का फ्यूल टैंक दोस्तों आपको काफी मस्कुलर सा मिल जाता है और आप देख रहे हैं साइड से देखने में डुअल टोन में नजर आता है। ऊपर वाले पार्ट में आप देख रहे हैं यामाहा का एक बैच है और नीचे में जो इसका टैंक काउल है यहाँ पर ग्राफिक में आप देख रहे हैं MT-15 लिखा गया है। और आप अगर इस टैंक को ऊपर से भी ध्यान देंगे तो आप देखेंगे यहाँ से भी ये देखने में आपको दोस्तों डुअल टोन में नजर आएगा। आप देख रहे हैं यहाँ पर भी एक ग्राफिक लगा है और इस बाइक के फ्यूल टैंक में आपको 10 लीटर कैपेसिटी मिल जाता है। और आप देखिए इसका जो की है बाइक में आपको काफ़ी सिंपल सा नॉर्मल की मिलता है, बाइक में अभी तक वेव की नहीं दिया गया है। और इसका जो फ्यूल वाला कैप है ये भी दिखा देता हूँ। आप देखिए ये टैंक के साथ अटैच है जैसा कि आप सभी देख रहे हैं और अंदर से इसका फ्यूल टैंक आपको मेटल का मिलता है और बाहर से जो मटेरियल है आपको प्लास्टिक फाइबर मटेरियल का लगा नजर आएगा। और आप अगर दोस्तों इस बाइक को फाइनेंस में लेना चाहते हैं तो हमारे Jamshedpur के एल एन टी फाइनेंस से आप इस बाइक को सिर्फ 29,999 का Down Payment पे फाइनेंस करा सकते हैं। बाइक का 36 मंथ का EMI, 48 मंथ का EMI और 60 मंथ का EMI आपके स्क्रीन पर नजर आ रहा है। तो आप सबसे दोस्तों बोलना चाहूँगा कि अगर आपके पास घर में पहले से अपने फैमिली में यूज़ करने के लिए कोई स्कूटर और बाइक है तो आप ज़रूर अपने पसंद की इस MT-15 बाइक को लीजिए। और आप अगर Jamshedpur इसके आसपास से हैं तो आप आ जाइए BHALOTIA MOTORS Yamaha blue sky showroom में। शोरूम का एड्रेस और कॉन्टैक्ट नंबर आपके स्क्रीन पर नजर आ रहा है। और साथ ही मुझे और मेरे चैनल को सपोर्ट करने के लिए वीडियो को लाइक करके शेयर करें और चैनल में नहीं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को ऑल में कर दीजिएगा ताकि इसी तरह के और नए वीडियो आप तक पहुंच सके।